In this section, I will explain how the financial futures actually work by the help of an example. So suppose there is a trader जो कि स्पेकुलेट करना चाहता है प्राइस ऑफ क्रूड ऑयल पे, और उसके लिए उसने कहा कि let's get into a future contract. और अभी जो हम एज्यूम करें जिस टाइम पे वो फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट साइन करने जा रहा है उस वक्त सपोज मई है, तो आ, वो अस्यूम कर रहा है कि जो कौन क्रूड ऑयल मैं अभी बाय करने जा रहा हूँ, जिसका मैं Financial Futures में इन्वेस्टमेंट करने जा रहा हूँ, दिसंबर तक इसकी कीमत में काफ़ी तब्दीली आ चुकी होगी, सो मुझे इससे कोई फ़ायदा पहुँचने वाला है। So um, as a uh, um, if, if after surveying the market, he found out that uh, जो इस वक्त फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट हैं क्रूड ऑयल के लिए वो दिसंबर की कीमत उस के ऊपर बिक रहे हैं कि वहाँ पचास डॉलर के ऊपर आपको जो ऑफ़र हो रही है वो है। तो ट्रेडर को ये बहुत अप्रोप्रिएट लगा आइडिया और उसने अपनी इन्वेस्टमेंट कर दी और साइन कर दिया डेरिवेटिव फ्यूचर Financial Futures का क्रूड ऑयल के लिए, राइट, एट द प्राइस के दिसंबर में पचास डॉलर के ऊपर मैं ऑयल को ख़रीद ख़रीदूँगा। तो अभी इसके पास जो पोजीशन है टोटल, सपोज़ हम एज्यूम कर रहे हैं कि उसके पास एक हज़ार टोटल डॉलर उसने इन्वेस्ट किए हैं और जो मनी है जो दिसंबर में उसको कीमत अदा करनी है that turns out to be fifty dollars और टोटल जो उसका एक्सपेंडिचर उसको करना पड़ेगा that would be fifty thousand dollars. अब कॉन्ट्रैक्ट को साइन करने के लिए, फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट को साइन करने के लिए उसको अपफ्रंट यानी कि एडवांस में कुछ पेमेंट अदा करनी होगी ताकि गारंटी रहे कि ये फ्यूचर जो उसने कॉन्ट्रैक्ट जो है वो उसको लॉक करने के लिए। अभी there could be two possibilities कि जब मई से दिसंबर तक उसने जो अपने इस फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट को को लॉक किया है और उस उसको साइन किया है कॉन्ट्रैक्ट को, तो एज वी नो कि ऑयल के जो कीमतें हैं वो ऑलमोस्ट डेली बेसिस के ऊपर फ्लक्चुएट करते हैं। अब वो जो फ्लक्चुएशंस होंगे उसमें दिसंबर में जाके कीमत क्या होगी, क्योंकि उसने स्पेकुलेट किया है कि फिफ्टी डॉलर के ऊपर मैं इस डेरिवेटिव को साइन करने वाला हूँ और मुझे उससे कोई फ़ायदा पहुँचेगा। तो now there could be two possibilities कि अगर तो दिसंबर में क्रूड ऑयल की कीमत सिक्सटी फाइव डॉलर हो चुकी हो, तो in that kind of a situation जो ब्रोकर है उसको ज़ाहिर है उसने पचास डॉलर के ऊपर पेमेंट करनी है और मार्केट में इसका सिक्सटी फाइव डॉलर है, तो उसको फिफ्टीन डॉलर्स टोटल अमाउंट का जो भी उसने अभी हमने बोला था उसने वन थाउजेंड डॉलर की पेमेंट की थी, तो अभी उसको उसका एडवांटेज मिलेगा, उसको प्रॉफिट हो जाएगा। लेकिन this this is one side of the story. There is a possibility कि सिक्सटी फाइव डॉलर होने की बजाय मई से लेकर दिसंबर तक क्रूड ऑयल की कीमतों में फ्लक्चुएशंस होते रहे और जब दिसंबर यानी कि जो स्टिपुलेटेड टाइम पीरियड था कि अभी इस पर्टिकुलर कॉन्ट्रैक्ट को मटेरियलाइज होना है, उस वक्त जाकर जो कीमत थी मार्केट में that turned out to be forty dollars. तो इस केस में उस बंदे को नुकसान होगा which is a negative ten thousand dollars, क्योंकि अब जो उसको कीमत अदा करनी है वो फिफ्टी डॉलर्स है और जो मार्केट में अवेलेबल है तेल वो चालीस डॉलर के ऊपर अवेलेबल है। तो these are the types of things that are to be looked into when we are trying to understand how this concept of financial future actually works. और इसमें आप जो इन्वेस्टर है वो उसको बहुत ज़्यादा ध्यान से आ, सारे हिस्टोरिकल एविडेंसेस को और हिस्टोरिकल डेटा को अकाउंट फॉर करना पड़ता है। इसमें लक भी है कि वो स्पेकुलेट कर रहा है। अगर तो ये वो ये फोरसी कर रहा है कि फ्यूचर में जिस कीमत के ऊपर मैं अभी अपने डेरिवेटिव को लॉक कर रहा हूँ इससे ज़्यादा ही होगी कीमत, तो तब तो उसको फ़ायदा पहुँचेगा, लेकिन अगर कीमत गिर जाएगी तो फिर उसको नुकसान हो जाएगा। तो we need to look at these things if we are in planning to invest in the financial futures और we are becoming an an advisor, a financial advisor के इन सारी डायनामिक्स को हमें अंडरस्टैंड करना चाहिए ताकि नुकसान कम अज़ कम हो और फ़ायदा ज़्यादा से ज़्यादा हो।